इन दिनों भोजपुरी के जो स्टार्स होते हैं वो अपनी किसी ना किसी बात को लेकर चर्चे में रहते हैं, सुपरस्टार्स चर्चे में रहते हैं। और अगर बात की जाए भोजपुरी की एक्ट्रेसेस की, भोजपुरी की अदाकाराओं की, तो उनकी भी अदायगी हर किसी को खासा पसंद आती है। अदायगी तो पसंद आती है, फिल्में भी पसंद आते हैं और कई सारी एक्ट्रेसेस अपने एल्बम भी लेकर आती हैं जो कि लोगों को खासा पसंद आते हैं। लेकिन अगर बात की जाए एक्ट्रेसेस की पॉपुलैरिटी की, तो बता दें आपको कि ये भी कुछ कम नहीं होती। और कई सारी एक्ट्रेसेस तो बॉलीवुड से या फिर टीवी, हिंदी टीवी से, टेलीविज़न से भोजपुरी में एंट्री कर रही हैं। तो कई सारी ऐसी एक्ट्रेसेस हैं जो कि bhojpuri industry से अपनी खास पहचान बना चुकी हैं और उसके बाद वो किसी हिंदी टीवी सीरियल में जा रही हैं या फिर बॉलीवुड में एंट्री कर रही हैं। जी हाँ, जैसा कि आप जानते हैं कि इससे पहले मोनालिसा जो है अभी कुछ टाइम पहले ही वो bhojpuri industry से जहां अपनी एक खास पहचान बना चुकी थी, तो वहीं अब वो स्टार प्लस के सीरियल, हिंदी टीवी सीरियल नज़र में दिखाई दे रही हैं एक डायन के रोल में। तो वहीं अब एक और ऐसी ही एक्ट्रेस का नाम आया है जो जल्द ही बॉलीवुड में एंट्री करने जा रही हैं। जी हाँ, बॉलीवुड में भोजपुरी की लुलिया गर्ल जा रही हैं। बता दें आपको कि भोजपुरी की शायद ये उनकी पहली फिल्म होगी और इसमें वो काफ़ी ज़बरदस्त एक्शन करती, काफ़ी अदाएं बिखेरती नजर आएंगी, काफ़ी ज़्यादा अलग अंदाज में दिखाई देंगी। जी हाँ, और उनकी फिल्म का नाम है I am pingla. इस फिल्म में nidhi jha का रोल काफ़ी ज़बरदस्त होने वाला है और ऐसा कहा जा रहा है कि इसमें वो एक्शन करती हुई भी नजर आएंगी। हालांकि वो तो फिल्म आएगी तो आपको समझ आ ही जाएगा कि निधि का इस फिल्म में किस तरह का रोल है, लेकिन मुद्दा ये है कि nidhi jha जो कि भोजपुरी में लुलिया के नाम से रातों रात फेमस हो गई थी, जो गाना था लुलिया का मांगे ले, और इसमें वो पवन सिंह के साथ जबरदस्त डांस करती हुई नजर आई थी और साथ ही साथ उनका डांस लोगों को खासा पसंद आया। तो वहीं वो bhojpuri industry में अपने स्टाइल के लिए भी जानी जाती हैं, अपनी फिटनेस के लिए भी जानी जाती हैं और साथ ही साथ उनके डायलॉग्स काफ़ी अच्छे होते हैं और साथ ही वो इस तरह की फिल्में भी साइन करती हैं। एक बार एक इंटरव्यू में उन्होंने बताया था कि वो इस तरह की फिल्में साइन करती हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा अच्छी हो, जिसमें एक अच्छा मैसेज हो और उस फिल्म की कहानी अच्छी हो। जब उन्हें कहानी पसंद आती है तब वो फिल्म साइन करती हैं। और अब बॉलीवुड में जब वो जा रही हैं तो ये भी देखना काफ़ी मज़ेदार होगा कि nidhi jha बॉलीवुड में किस तरह का किरदार निभाती नजर आएंगी। और साथ ही साथ उनके जो फैंस हैं उनकी शुभकामनाएं तो हैं ही, लेकिन हमारी भी शुभकामनाएं हैं निधि के साथ। और बॉलीवुड डेब्यू जिस तरह से वो कर रही हैं, इससे तो साफ है कि nidhi jha के अंदर ढेर सारा कॉन्फिडेंस है।
अब ये देखना भी काफ़ी मज़ेदार होगा कि nidhi jha का क्या रोल होता है और वो किस तरह के रोल करती हुई नजर आती हैं और लोगों को उनका बॉलीवुड डेब्यू कैसा लगता है और साथ ही साथ लोगों को उनकी अदायगी कैसी लगती है। वैसे तो nidhi jha बहुत अच्छी एक्ट्रेस हैं, बहुत ही टैलेंटेड एक्ट्रेस हैं, लेकिन अब ये भी देखना काफ़ी मज़ेदार होगा कि बॉलीवुड में उन्हें भोजपुरी जितनी पॉपुलैरिटी मिल पाती है या नहीं।